खबरों में बात करें तो आज Ashes series Boxing Day test match चल रहा था और ढाई दिन में ही वो मुकाबला जो है वो ख़त्म हो गया और Australia ने England को एक तरफा मुकाबले में मात दे दी और उनको हरा दिया। अगर बात करें इस टेस्ट मैच की तो England की जो टीम है वो पहले पारी में एक रन बनाई थी। इसके बाद Australia ने बहुत बड़ा स्कोर नहीं 267 रन्स बनाए थे और England को उसके बाद 68 रन्स यानी कि सिर्फ 78 रनों की पारी में जो है ना वो आउट कर दिया और England और Australia ने ये मैच जो है वो एक पारी और 14 रन के बड़े अंतर से जो है ये जीत हासिल कर ली। तो Ashes सीरीज़ में Australia जो है वो तीन शून्य से अब आगे हो गई है और एक तरफा मुकाबला जो है ना वो देखने को मिला यहाँ पर। अगर इस मैच की बात करें ओवरऑल मैं आपको बताऊं कि किसने कैसा परफॉर्म किया तो आ, सबसे जो मैन ऑफ द मैच जो बने हैं वो Scott Boland बने हैं और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस था उनका भी। अगर आ, मैं आपको पारी दर पारी बता देता हूँ, पहली पारी में England के सबसे ज़्यादा रन जो हैं वो कप्तान Joe Root ने बनाए और इसके बाद अगर गेंदबाजों की बात करें तो Australia के Patt Cummins को तीन विकेट मिला, मिचेल स्टार्क को दो विकेट मिला और नेथन लियोन को तीन विकेट मिला। वहीं अगर दूसरी पारी की बात करें, इसके बाद जो Australia बल्लेबाजी करने आई थी, यहाँ पर मार्कस हैरिस ने जो ओपनिंग बल्लेबाज हैं Australia के, उन्होंने छिहत्तर छियासी रन बनाए और इसके अलावा कोई भी बल्लेबाज बहुत इंप्रेसिव पारी नहीं खेल पाया। डेविड वार्नर ने अड़तीस रन ज़रूर बनाए थे, लेकिन England के गेंदबाजों की बात करें तो जेम्स एंडरसन ने शानदार गेंदबाजी की थी और चार विकेट झटके थे। इसके अलावा रॉबिन्सन और मार्क वुड को दो दो विकेट मिले थे। लेकिन इसके बाद जब एक बार फिर से England को बल्लेबाजी करने के लिए उतारा गया तो वहाँ पर कोई भी बल्लेबाज बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया। Joe Root जो है वो सिर्फ 28 रन बनाकर आउट हो गए और इस दौरान Scott Boland जो हैं वो Australia के जो गेंदबाज हैं उन्होंने चार ओवर गेंदबाजी की और उन्हों उनको छः विकेट जो है वो मिले, यानी कि चार ओवर में छः विकेट झटके, मात्र सात रन लुटाए Scott Boland ने और काफ़ी अच्छी जो है वो गेंदबाजी की। इसके लिए उन्हें मैन ऑफ द मैच का भी अवार्ड मिला और जो पिच है उस पिच पर अब कोई सवाल नहीं उठ रहा है, लेकिन सिर्फ ढाई दिन में Ashes सीरीज़ का ये जो मुकाबला था, तीसरा टेस्ट मैच था, बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच था, ये ख़त्म हो चुका है, जहां पर तीन पारियों तीन पारियां खेली भी गई और इसमें एक पारी और चौदह रन से Australia की टीम जो है वो उसने जीत हासिल की।
वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।